हेलो, गुड मॉर्निंग, राम राम दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एकदम भले चंगे होंगे। आज है 20 अगस्त और आज दोस्तों हमारे यहाँ जो है कि कृष्ण जन्माष्टमी मना रहे हैं। तो अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े नौ और हम अभी जो है कि नहा कर आ रहे हैं और आज हमने बाल भी धुला हुआ है, तो अभी हम बाल ऐसे खुला ही रखे हुए हैं ताकि ये सूख जाए। और चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ दोस्तों, आज हमारे खेत से नेनुआ तोड़कर आया हुआ है। और ये देखिए नेनुआ बहुत मोटे मोटे हो गए हैं, इसे हम लोगों को और पहले ही तोड़ना चाहिए था, लेकिन दो दिन लेट हो गया और दो दिन में देखिए नेनुआ जो है कि इतना मोटा मोटा होकर ख़राब हो गया है। तो अब तो ये मार्केट में नहीं बिक पाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा देख रहे हैं एकदम मोटा मोटा हो गया है। तो जो अभी गोलू हाथ में लिया है, ऐसे नेनुआ जो है कि मार्केट में बिकते हैं। तो यही सब नेनुआ अभी गोलू छाँट कर इस जो है कि पानी वाले बर्तन में रख रहा है, इसे धुलेगा और इसे जो है कि मार्केट ले जाएंगे। तो अभी देखिए यहाँ पर नेनुआ की हो रही है छटाई और बहुत नेनुआ इस बार जो है कि ख़राब हो गए हैं। तो देखिए मैं भी जो है कि धुल कर इस नेनुआ को कैरेट में रख रही हूँ, इसी कैरेट में ले जाएंगे बेचने के लिए। नेनुआ को ऐसे ही जो है कि धुल कर रखा जाता है, इसे रगड़ा नहीं जाता है। अगर इसे थोड़ा सा रगड़ेंगे ना तो ये नेनुआ काला पड़ जाएगा और देखने में जो है कि एकदम लगेगा कि दागी दागी लग गया है। तो बस दोस्तों ऐसे ही जो है कि नेनुआ को धुल कर रखेंगे।
गांव में ऐसे ही लोग साइकिल से फेरी वाले घूमते रहते हैं, सूप लेकर और कपड़े लेकर बेचते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए सूप बेचने वाले आ गए हैं। तो हमारे घर जो है कि सूप टूट गया था तो हमारी मम्मी यहाँ पर सूप ले रही हैं। ये देखिए सूप को ऐसे ही जो है कि लिए रहते हैं और जब आप लेंगे तो इस तरह से बांधते हैं। तो ये देखिए सूप बना रहे हैं अभी। और ये दादाजी देखिए इस तरह से जो है कि अपना छुरी की तरह लिए हुए हैं, इस तरह से सरई को काट कर। और ये रस्सी है सूप बनाने वाला, इसी से जो है कि सूप को बांध रहे हैं। तो बहुत ही कलाकारी है इसमें। ये देखिए इस तरह से बांध कर एक साइड का तैयार कर दिए हैं, अब ये दूसरे साइड का बांध रहे हैं। और ये देखिए इस तरह से पकड़ कर, ये देखिए इस तरह से दोनों साइड से ये सूप को बांध दिए हैं। और अब पीछे की तरफ रस्सी लगा देते हैं बढ़िया से बांध। दोस्तों आज सुबह से ही मौसम बहुत ही सुहावना है, बारिश तो नहीं हो रही है, बस बादल घेरे हुए हैं और थोड़ा बहुत बारिश की फुहारें पड़ रही हैं। तो आज हमारे खेतों में खाद डलाएगा। यहाँ पर देखिए यूरिया का बोरी है और इसमें पचास किलो के लगभग जो है कि आता है यूरिया। तो यहाँ पर देखिए इस डब्बे में नाप नाप कर निकाल रहे हैं। इस डब्बे में एक किलो के लगभग जो है कि यूरिया आता है। तो इस डब्बे से जो है कि बीस डब्बा निकालेंगे एक बीघा खेत के लिए। एक बीघे में जो है कि बीस किलो यूरिया पड़ेगा। एक एक किलो बिस्सा के हिसाब से जो है कि यूरिया डाल रहे हैं। और खेत में केवल यूरिया नहीं पड़े पड़ेगा, इसमें देखिए जिंक भी डालेंगे। ये एक किलो का जिंक है।
ये देखिए, इस तरह से जो है कि इसका डब्बा है ऊपर का। तो इसे खोल कर जो है कि यूरिया में मिक्स करें, मिक्स करेंगे और इसके बाद जो है कि खेतों में डालेंगे। धान की खेती के लिए ये बहुत ही बढ़िया रहता है, बहुत अच्छा काम करता है। और धान में पानी हमेशा रहना चाहिए, जब ये खाद डालेंगे ना तो पानी भर कर तभी जो है कि डालेंगे, तभी अच्छा काम करता है। तो यहाँ पर देखिए जिंक को निकाल दिए हैं और दो किलो जिंक में एक बीस किलो जो है कि यूरिया मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एकदम पाउडर नुमा है और इसे बढ़िया से जो है कि मिक्स करेंगे। दोस्तों हमारे यहाँ धान की खेती खूब की जाती है, लेकिन इस बार तो बारिश नहीं हो रही है, बहुत दिक्कत हो रही है। लोग नहर से जो है कि सिंचाई कर रहे हैं और मशीन से सिंचाई कर रहे हैं, ऐसे ही धानों को जो है कि जिला रहे हैं। देखिए आगे चल के बारिश होता है या नहीं, लेकिन बारिश होने वाला तो यही मौसम है। इस मौसम में बारिश नहीं हो रहा है तो अब कब होगा। बस ऐसे ही धानों को जो है कि उगाना पड़ेगा मशीन से और नहर से सिंचाई करके। तो यहाँ पर देखिए यूरिया और जिंक एक में मिक्स कर दिए हैं। अब जो है कि इसे बोरिया में भर कर ले जाएंगे खेतों में डालने के लिए। दोस्तों गांव में ऐसे ही लोग कुछ न कुछ करते रहते हैं, हमेशा बिजी रहते हैं। और अभी देखिए पापा का कपड़ा जो है कि भिगोया हुआ है, रखा गया है, तो अभी मैं चल रही हूँ कपड़ा साफ़ करने। और यहाँ पर जहाँ पर मैं कपड़ा धुलने जा रही हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी वगैरह था, तो अभी मैं पानी डालकर जो है कि साफ़ कर रही हूँ इस पक्का को। तो देखिए साफ़ हो गया है। अब चलती हूँ मैं कपड़ा धुलने। आज छुट्टी है पापा का, तो कपड़ा जो है कि इनका था रखा हुआ था, तो देखिए ये जो है कि अभी मैं धुल रही हूँ। सभी कपड़े को हमने धुल लिया है। अब चलिए इसे डाल देते हैं डारा पर। आज तो धूप नहीं है, ऐसे ही डाल देते हैं, हवा से सूख जाएगा और थोड़ा बहुत नमी रहेगा तो अगले दिन धूप करेगा तो डाल देंगे सूखने के लिए। आज हम अपने बगल वाले दोस्त के यहाँ जाएंगे मिलने के लिए और वो रोज़ रोज़ मुझे बुलाती है, लेकिन मैं आजकल करते करते नहीं जा पा रही हूँ।
तो भैया अभी बज गए हैं शाम के चार और ये देखिए ये जो है कि ये बकरी है, ये अभी घास खा रही है। हम अपने फ्रेंड के घर आए हुए हैं और ये देखिए ये हमारी फ्रेंड है और इधर हमारी मावा है, देखिए झाड़ू लगा।
वो बने को
ये देखिए ये लड़ रही है हमसे।
बेचारे के न बने मारत के।
ये देखिए हम हमसे जो है कि लड़ रही है बकरी। या।
ओके खाए ना देबो एक मारी।
तो देखिए भैया हमारी दोस्त जो है कि बकरी जिलाई हैं और ये अभी घास खा रही है। और जब खाते हुए इसको अगर परेशान करेंगे ना तो ये जो है कि <laughs> मारने लगेगी आपको। तो देखिए अभी ये बकरी हमसे लड़ रही है तो इसको हम परेशान नहीं करते हैं, चलते हैं अपने दोस्त से बातचीत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये एक कुत्ता भी जिलाई है, ये कुत्ता बहुत जानकार है। तो हम अपने दोस्त से हाल चाल ले लिए हैं, अब चलिए चलते हैं जो है कि घर गाय भैंस को चारा डालने। तो, तो ये देखिए भूसा वाला घर है, यहाँ से भूसा निकालते हैं और यहाँ पर चरी मारकर रखा गया है। इसे मिला लेते हैं, भूसा और हरियरी एक में मिला लेते हैं बढ़िया से और चलते हैं गाय भैंस को डालने। गाय भैंस को चारा डालने के बाद अभी जो है कि हम चलेंगे खेत में। गांव में सभी लोग सुबह शाम दोनों टाइम खेत में जाते हैं काम धाम करने के लिए। दोस्तों अभी हम आ गए हैं खेतों की तरफ और यहाँ पर देखिए बहुत हरियाली है, बहुत अच्छा लग रहा है इधर का लोकेशन। और जहाँ पर हम अभी खड़े हुए हैं यहाँ पर देखिए हल्दी का खेत है, पूरा जो है कि दूर तक हल्दी बोया गया है। और इसमें घास तो बहुत लगे थे लेकिन घास को निकाल कर इसमें देखिए पूरा गोबर छापा गया है। हल्दी के खेतों में गोबर छोपना बहुत ही ज़रूरी होता है, इससे जो है कि हल्दी बढ़िया पड़ती है। दोस्तों आज खेतों में से जल्दी काम करके लोग चलेंगे घर, क्योंकि आज है कृष्ण जन्माष्टमी और हमारे गांव में कृष्ण जन्माष्टमी मनाते हैं। तो इधर देखिए हमारी मम्मी चाची आज फास्ट हैं और ये सब जो है कि नहा धोकर तैयार हो रही हैं अभी। और आज का ब्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। ये पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।